तो आज मैं आपको मुरादाबादी चिकन dum biryani बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी बताने वाला हूँ। इस तरीके से आप dum biryani बनाएंगे, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और राइस देखिए एकदम खिले खिले राइस बनेंगे, मसालों का बहुत ही बढ़िया इसके अंदर फ्लेवर होगा। और चिकन दिखाता हूँ आपको कितना सॉफ्ट और जूसी चिकन बना है। ये देखिए एकदम नरम चिकन बनेगा। आपने मेरे बताए हुए एक एक स्टेप को फॉलो करना है और एक बार आपने इस तरह से chicken biryani बना के देखनी है, आप बार बार इसी रेसिपी को ट्राई करते रहेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक के जी बीट बोन चिकन लिया है। चिकन को अच्छी तरह से मैंने धो लिया है और ये देखिए लेग पीस में मैंने कट लगा लिए हैं। एक कट मैंने आगे लगाए और एक कट मैंने लेग के पिछली वाली साइड में लगा लिया है। इसके बाद हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। एक छोटा चम्मच भर के आपने इसमें नमक का डालना है और साथ में आपने तीन से चार बड़े चम्मच इसमें दही ऐड करना है। वेट के हिसाब से देखें तो 150 ग्राम मैंने इसमें दही ऐड कर दी है। अब दही का यूज़ क्यों करते हैं? दही ना चिकन को गलाने में हेल्प करता है, तो इसमें दही डाला जाता है। इसके साथ में आपने पाँच से छः हरी मिर्ची डाल देनी है इसमें। देखिए इस तरह से छः से सात आपने इसमें छोटी इलायची डालनी है। साथ में दो से तीन टुकड़े आप इसमें दालचीनी डाल दीजिए, दो तेज़ पत्ता और इसके साथ में आपने पाँच से छः इसमें लौंग ऐड करने हैं। ये फ्लेवर वाले मसाले हैं, बहुत ही बढ़िया इनसे फ्लेवर आएगा बिरयानी में। एक बड़ा चम्मच भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें सौंफ का पाउडर डालना है। सौंफ का पाउडर नहीं है, आप इसमें सौंफ डाल सकते हैं, साबुत सौंफ। साथ में आपने एक छोटा टुकड़ा इसमें जावित्री और एक छोटा चम्मच भर के आपने इसमें नींबू का रस डालना है। नींबू का रस भी चिकन को गलाने में हेल्प करता है। तो ये देखिए दो नींबू मैंने इसके अंदर निचोड़ दिए हैं। और इसके साथ में आपने आधा छोटा चम्मच garam masala powder या फिर बिरयानी मसाला पाउडर डालना है और अच्छी तरह से चिकन को मैरिनेट कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए तब तक मिक्स करना है जब तक दही के जो दाने होते हैं, दही के जो लम्स होते हैं ना, वो ख़त्म ना हो जाएँ। तो ये देखिए अच्छे से मैंने चिकन को मैरिनेट कर लिया है। इसके बाद आपने चिकन को अच्छी तरह से कवर कर देना है और कम से कम आधे घंटे तक फ्रिज में रख देना है इसी मैरिनेशन के अंदर। और यहाँ मैंने 700 ग्राम basmati rice लिए हैं। चावलों को आपने अच्छी तरह से धोना है ताकि चावलों के बाहर से जो एक्स्ट्रा डस्ट वगैरह लगी हो, जो एक्स्ट्रा स्टार्च होता है वो निकल जाए। तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से आपने चावलों को मसलना है इस तरह से और अच्छी तरह से दो से तीन पानी से धो लेना है आपने। तो ये देखिए पानी का कलर देखिए कितना वाइट हो चुका है। तो तब तक आपने चावलों को धोना है जब तक चावल अच्छी तरह से साफ़ ना हो जाए। और ये देखिए इसके बाद आपने चावलों को भिगो के रखना है कम से कम आधे घंटे तक, तभी बिरयानी में अच्छी वाइटनेस आएगी और चावल हमारे खिले खिले बनेंगे। और यहाँ पे मैंने चार प्याज लिए हैं। प्याज को आपने पतला पतला काटना है। देखिए इस तरह से प्याज को वन बाई टू कीजिए। वन बाई टू करके जितना पतला आप इसको काट सकते हैं ना उतना पतला काटिए, तभी प्याज अच्छे से पकेगा और हमारा ब्राउन प्याज बनके तैयार होगा। ये देखिए प्याज को मैंने एकदम फाइन स्लाइस काट लिया है। इसके बाद इसको मसल के अलग अलग कर देते हैं। और यहाँ मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, उसमें तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। जैसे ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए आपने दो छोटे टुकड़े इसमें जावित्री ऐड करने हैं। दो फूल आप इसमें स्टार एनिस के डाल दीजिए और इसके साथ में दो छोटे टुकड़े आपने दालचीनी के ऐड करने हैं और पाँच से सात आप इसमें काली मिर्च के डाल दीजिए। साथ में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा या फिर शाही जीरा ऐड करना है और जीरे को आराम से यहाँ पे तिड़कने देना है। जैसे जीरा आराम से तिड़क जाए, आपने इसमें स्लाइस कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है जब तक प्याज का जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज होना शुरू ना हो जाए। जैसे प्याज का कलर देखिए चेंज होना शुरू हो जाए, आपने गैस की फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू लो रखनी है ताकि हमारा जो प्याज है वो जले ना और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। और ये देखिए प्याज में बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। इसके बाद आपने आधा प्याज निकाल लेना है, इसका यूज़ हम लास्ट में करेंगे बिरयानी के ऊपर से डालने में। और जो बचा हुआ प्याज है उसको आपने एक बार अच्छे से मिक्स करना है और इसके अंदर मैरिनेट के बाद चिकन डाल देना है। चिकन को यहाँ पे मैंने आधे घंटे तक ही मैरिनेशन में रखा था क्योंकि मेरे पास टाइम कम है। आप रखना चाहें दो घंटे तक भी मैरिनेशन में रख सकते हैं। बॉल में थोड़ा सा दही का मसाला चिपका रह गया था, हल्का सा पानी डाल के वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में चिकन को पकाना शुरू कर देना है ताकि चिकन अच्छी तरह से गर्म हो जाए। और ये देखिए चिकन को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। इसके बाद आपने चिकन को ना ऊपर से कवर कर देना है। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में चिकन को कम से कम पाँच मिनट तक पकने देना है। और ये देखिए चिकन को पकते यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं। चिकन ने अच्छे से पानी छोड़ दिया है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम ही रखनी है। अच्छे से एक बार चिकन को ना मिक्स कर लेते हैं तो बीच बीच में आपने ना देखते रहना है ताकि चिकन जो कढ़ाई के नीचे न चिपके। फिर से ऊपर से कवर कर दीजिए और लगभग पाँच से सात मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम में इसी तरह से आपने पकने देना है। पानी नहीं डालना है, इसी पानी को हमने सुखाना है। तो यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं चिकन को पकाते हुए और ये देखिए आप देख सकते हैं जो लेग पीस है ना उसने हड्डी को छोड़ना शुरू भी कर दिया है। इसके बाद आपने इसमें एक से डेढ़ छोटा चम्मच cream ऐड करनी है। cream से क्या होगा, अच्छा कलर तो आएगा आएगा ना, टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो cream को भी चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए जैसे आप इसमें थोड़ी सी cream डालेंगे चिकन की जो ग्रेवी है उसमें थोड़ी वाइटनेस आना शुरू हो जाएगी। फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। cream को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। अब पानी कितना डालना है, इस बॉल से मैंने भर के चावल लिए थे, एक पूरा बॉल और थोड़े से चावल मैंने और लिए थे। तो एक बॉल मैंने देखिए पानी के ऐड कर दिया है, एक बॉल और डाल देते हैं। दो बॉल मैंने भर के पानी के ऐड किए हैं इसके अंदर। अच्छी तरह से चिकन को पानी के साथ मिक्स कर लेते हैं। ज़्यादा पानी नहीं डालना है आपने, ज़्यादा पानी डालेंगे तो राइस ना गीले हो जाते हैं, राइस दम में ही सॉफ्ट हो जाते हैं। और थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड कर रहा हूँ। तो जो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और ऐड किया ना, उतने ही मैंने चावल लिए थे एक्स्ट्रा। और ऊपर से कवर कर दीजिए। हाई फ्लेम में एक बार बॉयल आने तक आप वेट करेंगे। तो ये देखिए चिकन की ग्रेवी में यहाँ पे बॉयल आ चुका है। इसके बाद एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और एक छोटा चम्मच भर के मैंने इसमें नमक भी ऐड किया था यहाँ पे, जो मैं आपको दिखा नहीं पाया, तो आपने नमक यहाँ पे ज़रूर डालना है एक छोटा चम्मच भर के। और इसके बाद आपने भीगे हुए जो चावल हमने रखे थे पूरा पानी निकाल के वो भी ऐड कर देने हैं। और इसके साथ में थोड़ा सा Fresh Mint ऐड कर दीजिए।
और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। और अगर आप बिरयानी को थोड़ा सा तीखा बनाना चाहते हैं, थोड़ी सी हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं काट के इसके अंदर। अच्छी तरह से आपने चावलों को ना चिकन के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेना है और ज़्यादा हिलाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऊपर से आपने कवर कर देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है जब तक प्रॉपर बॉयल नहीं आ जाता है। जैसे बॉयल आ जाएगा उसके बाद गैस की फ्लेम थोड़ी सी कम कर देंगे। ये देखिए चावल हमारे यहाँ पे उबलना शुरू हो चुके हैं, पकना शुरू हो चुके हैं। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है और अच्छे से एक बार ना बिल्कुल आराम से इनको मिक्स करना है ताकि चावल जो है टूटे ना, क्योंकि चावल जब पकना शुरू हो जाते हैं ना उसके बाद आप इनको ज़्यादा हिलाएंगे तो चावल ना टूट जाते हैं, तो ज़्यादा नहीं हिलाना है, सिर्फ हल्का सा पलटी कर दीजिए। ऊपर से आपने कवर करना है, लगभग पाँच मिनट तक चावलों को पकने देना है। तो क्या देखिए पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे जो चावलों के अंदर पानी है वो सूखना शुरू हो जाएगा और चावल फूलना शुरू हो जाएंगे। इसके बाद देखिए जैसे मैं पलटे से हिला रहा हूँ ना, इसी तरह से आपने हल्का सा चावलों को हिलाना है और हिलाने के बाद आपने इसके ऊपर से देसी घी डालना है। लगभग दो बड़े चम्मच आप इसके ऊपर ना देसी घी डाल दीजिए। देसी घी से क्या होगा, एक तो चावल चिपकेंगे नहीं आपस में, दूसरा बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। ऊपर से कवर कर दीजिए, एक से डेढ़ मिनट तक फिर से आप पकने दीजिए इसी तरह से। और इस टाइम आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम कर देनी है। और लास्ट में अगर आपका केसर है थोड़ा सा केसर डाल दीजिए, और अगर आपके पास केसर नहीं है तो केसर भी आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए तीन छोटे चम्मच भर के इसमें केसर ऐड कर दी है। साथ में इसके ऊपर थोड़ा सा ब्राउन प्याज डाल देते हैं। जो ब्राउन प्याज हमने बचाया था ना ऊपर से डालना है थोड़ा सा आपने, और थोड़ा सा आप गार्निशिंग में यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में थोड़ा सा आपने इसके ऊपर rose water डालना है, थोड़ा सा keabra water डाल दीजिए। rose water और keabra water से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा बिरयानी में। इसके बाद बिरयानी को ना दम लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं सिल्वर फॉइल का यूज़ कर रहा हूँ दम लगाने के लिए। अगर आपके पास सिल्वर फॉइल नहीं है, गूंदे हुए आटे से आप दम लगा सकते हैं। अच्छी तरह से आपने कवर कर देना है ताकि स्टीम जो बाहर ना आए। एक आयरन का तवा लेना आपने, मोटा सा तवा, और इसको आपने अच्छी तरह से पहले गर्म कर लेना है। जैसे तवा गर्म हो जाए इसके बाद आपने बिरयानी की कढ़ाई ऊपर रख देनी है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू लो कर देनी है। मीडियम टू लो फ्लेम में आपने बिरयानी को 12 से 15 मिनट तक पकने देना है। और एक बात देखिए, तवे को आपने ना थोड़ी थोड़ी देर बाद आगे पीछे करते रहना है, क्योंकि सेंटर में रखेंगे फिर आपके जो चावल है ना कढ़ाई के नीचे चिपक सकते हैं। यहाँ हमारी बिरयानी पक चुकी है, पूरे बारह मिनट तक मैंने दम में पकाया इसको। और एक बात, जैसे आपकी बिरयानी पक जाए आपने पाँच मिनट तक इसका ऊपर से कवर नहीं हटाना है और पाँच मिनट के बाद आप इसका कवर हटा सकते हैं। देखिए सिल्वर फॉइल हटा के देखते हैं, जैसे आप सिल्वर फॉइल हटाएंगे ना बहुत ही बढ़िया मसालों का फ्लेवर आएगा। और ये देखिए बिरयानी निकालने का तरीका, कभी भी सेंटर में पलटा लगाना है, साइड से निकालिए बिरयानी को, सेंटर में पलटा लगाएंगे राइस टूट जाते हैं। और गर्मा गर्म आप इसको रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।